जय हिंद दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है Mr.Scalper की एक और नई वीडियो में और मैं हूं आप सभी का दोस्त संचित। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं BANK NIFTY के बारे में। BANK NIFTY में हमारा आज के लिए क्या व्यू है, नेक्स्ट वीक किस तरीके से मार्केट जो है अपने को ट्रेंड दे सकता है, आ, थोड़ा बड़ा टाइम फ्रेम करके देखेंगे और BANK NIFTY में जो थोड़ी एक से दो दिन में वीकनेस आई है इसका क्या रीज़न है वो फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो का लाइक हम रखते हैं लगभग थ्री थाउजेंड लाइक्स, तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहली चीज़ जो हमें BANK NIFTY में समझने की ज़रूरत है, अगर आप ब्रॉडर चार्ट देखेंगे डेली टाइम फ्रेम में तो BANK NIFTY अभी जिस लेवल के पास है ये लेवल एक ब्रॉडर चैनल जो BANK NIFTY का है उस चैनल का एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, क्योंकि BANK NIFTY ने लास्ट टाइम जब इस चैनल को ब्रेक ब्रेकआउट दिया था एक बहुत शार्प अपमूव आया था, बट उसी के साथ एक शार्प रिवर्सल भी हमें देखने को मिला था BANK NIFTY के अंदर और दोबारा से BANK NIFTY इस चैनल में आ गया था। चैनल का लोअर एंड BANK NIFTY ने टेस्ट किया और दोबारा से चैनल के अपर एंड के आसपास दोबारा से आता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। ठीक है, तो ये चीज़ हमें समझ आ रही है कि BANK NIFTY इस चैनल में रहता है और ये चैनल के अंदर अगर आप देखें तो लगभग अगर आप देखें तो दिसंबर 2020 से इस चैनल के अंदर जो है वो BANK NIFTY है। ऑन the upside इस एरिया ये ट्रेंड लाइन है, इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हुआ था जब लास्ट टाइम एक शार्प रिवर्सल हमें देखने को मिला था डेली टाइम फ्रेम में और एक बहुत बड़ा करेक्शन हमें देखने को मिला था। अब क्या चीज़ हो सकती है, क्या BANK NIFTY यहाँ पे दोबारा से यहाँ से एक रिजेक्शन लेके डाउनसाइड का ट्रेंड कंटिन्यू कर सकता है या फिर फाइनली इस चैनल का ब्रेकआउट देके टारगेट क्या होगा? टारगेट होगा जब किसी भी चैनल का ब्रेकआउट होता है तो एटलीस्ट उस चैनल की रेंज, तो चार हज़ार पॉइंट अगर इस चैनल की रेंज है तो ऑन the upside हमें 43 से लेकर 42,000 तक के टारगेट्स जो हैं वो देखने को मिल सकते हैं अगर BANK NIFTY इस चैनल का ब्रेकआउट हमें देता हुआ दिखाई देता है। तो अब सबसे पहली चीज़ ऑप्शन चेन से हमें समझना होगा कि किस प्रकार से हमें ट्रेंड मिल सकता है। ऑप्शन चेन डेटा अगर हम देखें तो इस वक्त BANK NIFTY बंद हुआ था लगभग 38,300 के ऊपर, 38,400 500 के ऊपर अच्छी खासी मात्रा में कॉल राइटिंग हुई है, 38,500 पे अच्छे खासे पुट राइटिंग भी है, बट पुट राइटिंग में थोड़ी बहुत हमें अनवाइंडिंग होती हुई दिखी है, 7,000 से ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट्स बाहर हुए हैं और थर्टी एट फोर हंड्रेड पे उतना कॉन्फिडेंट कोई पुट राइटर नहीं है। अगर कहीं पे कोई कॉन्फिडेंट पुट राइटर है तो वो पुट राइटर है लगभग 38,000 के ऊपर, जहाँ पे 64,000 के आसपास पुट राइटिंग है। एक इंटरेस्टिंग चीज़ जो दिखाई दे रही है BANK NIFTY के अंदर, थर्टी थर्टी एट थाउजेंड के ऊपर तैंतीस हज़ार के आसपास टोटल ओपन इंटरेस्ट के साथ कॉल राइटर भी बैठा हुआ है। इसका मतलब क्या है, कॉल और पुट राइटर्स में एक बहुत बड़ा टसल BANK NIFTY के अंदर चला हुआ है और दोनों ही जो है वो राइटिंग करके बैठे हुए हैं। बट एक चीज़ जो एक सरप्राइजिंग लग रही है कि 300 पॉइंट ऊपर BANK NIFTY है, उसके बाद भी इन द मनी 38,000 के आसपास बहुत एग्रेसिव अभी भी राइटिंग बची हुई है। मतलब इन कॉल राइटर्स को अभी भी लगता है कि BANK NIFTY नीचे आ सकता है। अगर इस पॉइंट के साथ हम एफ एन ओ डेटा जो है वो एक बार के लिए चेक करते हैं। Telegram Channel लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर सकते हैं। तो अगर हम Telegram Channel में देखें, कॉल राइटिंग कौन करके गया है, कॉल राइटिंग करके गया है रिटेलर और प्रोज। तो इसका क्या मतलब होता है, देखिए इस टाइप के सिनेरियो, इस टाइप के डेटा में अगर गैप अप होता है तो गैप अप सोल्ड इन होने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं, क्योंकि गैप अप होगा, रिटेलर की जो कॉल राइटिंग वाली पोजीशन है वो कटेगी और मार्केट उसके बाद जो मेन डेटा है, जैसे पुट राइटिंग है, पुट बाइंग है या फिर फ्यूचर्स के जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, उस हिसाब से जो मेन डेटा है उस डेटा के हिसाब से फिर मार्केट जो है वो चलना स्टार्ट होगा। ठीक है, तो इसीलिए मैं आपको बोलता हूँ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमें अब मंडे के लिए BANK NIFTY के अंदर ध्यान में रखने हैं। पहली चीज़, HDFC bank के रिजल्ट्स आए हैं। HDFC banks के रिजल्ट को अगर हम देखते हैं तो कोई आ, मतलब जितनी एक्सपेक्टेशन थी उस हिसाब से नंबर्स हमें आते हुए दिखे हैं। आ, जो रेवेन्यू है वो बहुत अच्छे आए हैं, जो आ, जितनी एक्सपेक्टेशन थी उतने ही नंबर आए हैं। जितना प्रॉफिट था वो भी एक्सपेक्टेशन से हल्का सा कम आया है, बट कोई ख़राब नहीं आया है। एनपीएस अच्छी उनमें गिरावट आई है, एक्सपेक्टेशन के बराबर आया है। तो डिसेंट रिजल्ट्स हैं अगर आप HDFC banks के रिजल्ट के बारे में पूछते हैं तो। तो इसमें क्या पॉजिटिव इंपैक्ट आएगा उसके लिए हमें जाना होगा HDFC bank के चार्ट के ऊपर। अब देखिए, बैंकिंग स्टॉक्स में सबसे बड़ा हैवीवेट HDFC bank है। डेली चार्ट अगर हम HDFC bank का ओपन करते हैं तो यहाँ पे अब हमें पता चलेगा कि किस प्रकार का ट्रेंड हमें HDFC bank में देखने को मिल सकता है। एक चीज़ क्लियर है, HDFC bank एक चैनल में है और ऑन the down side जब भी इस एरिया के आसपास आता है HDFC bank को जो है वो सपोर्ट मिलता है मल्टीपल टाइम्स। आपने देखा इस एरिया पे सपोर्ट मिला, यहाँ पे सपोर्ट मिला, इस एरिया में सपोर्ट मिला, यहाँ सपोर्ट मिला और यहाँ सपोर्ट मिला। हर बार इस एरिया पे सपोर्ट मिलता है। साथ ही में इसे ऑन the upside अगर आप देखें तो हर लेवल पे एक रेजिस्टेंस जो है वो बने हुए हैं। तो चार्ट कोई क्लियर कट अंदेशा नहीं दे रहा, बट एक चीज़ क्या दिखाई दे रही है यहाँ पे डेली चार्ट के ऊपर, अगर आप डेली चार्ट लगाते हैं तो एक चीज़ आपको क्या यहाँ पे बनती हुई दिखेगी कि ये एक kind of inverse head and shoulder का पैटर्न बनाता हुआ दिखाई दे रहा है। तो अगर HDFC bank on the upside 1574 के ऊपर, 1575 के ऊपर अगर ब्रेकआउट देता है तो इसमें एक अच्छा खासा अपसाइड का ट्रेंड आएगा और ये ब्रेकआउट आपको कहाँ तक का टारगेट दे सकता है, एटलीस्ट जो है अगला टारगेट 120 से 140 पॉइंट का ऑन the upside 1700 तक के लेवल्स पोजिशनली हमें HDFC bank में देखने को मिल सकते हैं अगर ये ब्रेकआउट कंफर्म होता है तो। बट मैं हमेशा आपको बोलता हूँ कंफर्म होने का वेट कीजिएगा। दिक्कत कहाँ पे आएगी, अगर ये वाला स्विंग ये कौन सा है? 1490 का, ये स्विंग टूटता है। दूसरा स्विंग जो इंपॉर्टेंट है वो है 1520 का। 1520 से लेकर पंद्रह चौदह सौ नब्बे के स्विंग अगर तोड़ता है ये डाउन साइड में तो एक बड़ा क्रैकडाउन आएगा और दोबारा से 1400 के लेवल्स तक हमें H D F C bank जाता हुआ दिखाई दे सकता है। तो इसके ऊपर अब आपको वॉच आउट करके रखनी है कि ये रिजल्ट्स पे किस तरीके से रिएक्ट करता है। अब BANK NIFTY की अगर हम बात करते हैं और फाइव मिनट चार्ट में आते हैं, मंडे को हम क्या ट्रेड जो है वो इनिशिएट कर सकते हैं। देखिए क्लियर चीज़ है, BANK NIFTY ने लोअर एंड से बहुत अच्छा जो है एक जो है रिवर्सल दिखाने की कोशिश की है, बट मेरे को ये रिवर्सल कब कंफर्म होगा? मार्केट ने काइंड ऑफ ये गैप फिल किया है, ठीक है। मेरे को कंफर्म कब होगा? जब BANK NIFTY 38,500 के ऊपर जो है 575 जो हमारा फ्राइडे के लिए लेवल था, इस लेवल के ऊपर सस्टेन करता है। तो 38,575 के ऊपर अगर BANK NIFTY सस्टेन करता है देन ओनली मैं बाय करने का अभी के लिए प्रेफर करूंगा BANK NIFTY के अंदर। But on the down side अगर BANK NIFTY दोबारा से इस लेवल को तोड़ता है 38,200 के 38,250 का लेवल, ठीक है, 250 का लेवल अगर ऑन the down side जो है BANK NIFTY तोड़ता है देन दोबारा से एक फ्रेश सेलिंग का एक मोमेंटम हमें देखने को मिलेगा। और ये मोमेंटम हमें कहाँ तक लेके आ सकता है? ये मोमेंटम हमें एटलीस्ट 38,125 का लेवल पहला टारगेट जो आपका इस एरिया में बनता है। सेकंड टारगेट आपका जो बनता है वो बनता है लगभग 38,000 का। तो ये टारगेट्स के लिए ऑन the down side में प्ले करना प्रेफर करूंगा, ठीक है। अपसाइड मेरा सिंपल है, जब तक 38,575 नहीं टूटता मैं बाय नहीं करूंगा। 575 अगर टूटता है then on the upside में मेरे जो टारगेट बनेंगे वो 38,700 फर्स्ट टारगेट मेरा बन के आएगा। सेकंड टारगेट जो मेरा बन के आएगा वो बन के आएगा 38,800 का लेवल, ठीक है। 700 एंड 800 की रेंज मेरे लिए एक प्रॉफिट बुकिंग एरिया जो है वो बन के आता है। अगर 800 ब्रेक होता है देन मैं 850 और 900 के टारगेट्स के लिए ट्रेल करूंगा, क्योंकि ये कंजेशन एरिया है, ठीक है। बड़ा ब्रेकआउट अपने को कहां मिलेगा? जब 38,900 के ऊपर BANK NIFTY सस्टेन करता है, 39,000 के ऊपर निकलता है, देन ओनली अपने को एक क्लियर 400-500 पॉइंट का रन मिलेगा, वरना BANK NIFTY में हर एरिया पे मेरे को कंजेशन दिखाई दे रहा है अभी के लिए, जो हिसाब से चार्ट मेरे को कह रहा है, ठीक है। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।